हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? I hope कि बेहतर हो गए और बेहतर तरीके से प्रिपरेशन ऑलमोस्ट हो चुका होगा। फिर भी बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि क्या Last Moment में कुछ टिप्स बताइए, कुछ आ, हमें हेल्प हो जाएगा जिससे हम बेहतर तरीके से एग्ज़ाम में अच्छे स्कोर कर पाएँ। तो इस टाइम में जो पाँच दिन हमारा बचा हुआ है उसमें तुम मैक्सिमम यूटिलाइज कर सकते हो। जैसे आ, मैं शुरू से आपको ये बोलते आ रहा हूँ कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो ऑलमोस्ट तुम कर ही लिए होगे। इस टाइम जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से जो डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, जैसे मान लो मैंने पचास क्वेश्चन किया और पचास क्वेश्चन में से पाँच क्वेश्चन ऐसे हैं जो हमें बार बार परेशान करते हैं, डाउट आता है, तो उन पाँच क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा फोकस करो। वो क्यों गलती हो रहे थे, क्या नहीं उसमें आता है, उसकी थियरी में जाओ, डेप्थ में जाओ और उनको समझने की कोशिश करो। तो ये रही प्रीवियस ईयर वाले रिवीजन की बात। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है, इस टाइम फार्मूला जो तुम बनाए होगे, फार्मूला एक बैंक बनाए होगे, उसमें बहुत सारे फार्मूले तो तुम्हें याद होंगे, लेकिन कुछ फार्मूले बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं, जैसे नहीं याद होते हैं और या बार बार भूल जाते हैं। तो एग्जामिनर खास करके उन क्वेश्चन, उन फार्मूलों का यूज करके क्वेश्चन बनाता है, क्योंकि ये जो एग्ज़ाम है भीड़ बहुत ज़्यादा है और सिलेक्शन का नहीं, एक तरह से रिजेक्शन का एग्ज़ाम है। तो जो फार्मूले, जो कॉन्सेप्ट बच्चों को भूल जाता है उस पर जानबूझ के क्वेश्चन सेट किया जाता है, ठीक है। तो जैसे मान लो electric potential of the dielectric sphere inside, तो ये बार बार फार्मूला बच्चों को भूल जाता है। तो ऐसे फार्मूले को रिवाइज करो तो अपने कॉम्पिटिटर से थोड़ा सा आगे निकल सकते हो और अपने प्रिपरेशन को और ज़्यादा बूस्ट कर सकते हो। तीसरा इंपॉर्टेंट बात है क्लियर योर नया चीज़ तो इस टाइम बिल्कुल नहीं पढ़ो। जो पढ़ना था, जो पीएचडी करना था, वो तो तुम दो साल से कर रहे हो, दो साल अपने दो साल से अपने सपने को रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए मेहनत कर रहे हो और पढ़ाई कर रहे हो। तो अब ये फाइव डेज में दो साल पढ़ाई करने की जरूरत नहीं है, जो पढ़ी हुई चीज़ को उसका मैक्सिमम यूटिलाइज करके एग्जाम में अच्छे स्कोर करने की ज़रूरत है। बात आ गई समझ में? तो जो डाउटेबल टॉपिक है, जो बार बार तुम्हें परेशान कर रहे हैं, जो मान लो तीन चैप्टर छोड़ दिए हो और तो अब अब दो छोड़ दिए तो छोड़ दिए, ठीक है, अब उसको नहीं पढ़ने का। तो जो उस पढ़ चुके हैं उसमें डाउटेबल टॉपिक है उनको अच्छे से समझो, क्योंकि जो क्लियर है वो तो क्लियर है, उसे एक क्वेश्चन आएगा तो कर लोगे, लेकिन जो डाउटेबल टॉपिक है उसको कोशिश करो कि इसमें बेहतर तरीके से परफॉर्म कर पाओ और उसको रिवीजन करते रहो फ्रिक्वेंटली, जिससे तुम्हारा जो है मेमोरी मेमोरी में सारे फार्मूले और कॉन्सेप्ट अच्छे से मेंटेन रहें और हम एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म कर पाए। All the best, thank you, bye bye, take care.